हेलो दोस्तों कैसे हो स्वागता है आप सभी का हमारे एसके लेक्रिक वर्ड यूट्यूब चैनल में तो काफी दिन से मैंने वीडियो नहीं डाली अपने यूट्यूब चैनल पे तो मैं थोड़ा सा बीजी चल रहा था काम के रिलेटेड काफी लोड जादा था हमारे पास इ हमारी वीडियो देखते हैं उनकी बड़ी-बड़ी महरबनी तो हमारी पूरी टीम पहुंची है ठीक है टीम के मेंबरोस भी मैं आपको सब को मिलो होंगा तो चली पहले हम काम की बात कर लेते हैं यह हमारे टोटल 20 पैनल है 335 वाट का एक पैनल है और यह कश्टमर का घर है लोकेशन है यह कहां किया यह भी मैं आपको बताने वाला हूं यह गंगानगर में पढ़ता है राजिस्तान में यह जिला इनका पढ़ता है अनूपगड तो हम इस गाड़ी से साड़े 500 किलोमेटर चलके इतनी दूर से इनके दो इन्वर्टर इंस्टॉल करने के लिए एक घर में इंस्टॉल हुआ है और दूसरे इन्वर्टर की लोकेशन में यहां से दूसरे घर की लोकेशन जो है यहां से थोड़ा दूर है तो मैं थोड़ा सा फोक्स करने के आपको कोशिश करूंगा दिखाने की यह वाला जो मकान है यहां पे थोड़ा सा यहां पे है वो मका तो तोड़ा से यहां लबग जो है एक डेट किलोमीटर है यह पैनल देख सकते हैं यह अनका पैनल है फोए-मारी साथ मिलके और सोरी मेरे साथ मिलके इन्वर्टर इंस्ट्रॉल किया सब कुछ इन्होंने काम किया अगर मैं तो यहां पर कनेक्टर यह दस-दस की सीरीज थे ने पैरलर किया हुआ थे यह पाइप के साथ ऐसे दबा यहां से वायर डाल के यहां पर डाल है हम है राजिस्तान लगब करनाल से 45500 किलमिटर दूर तो यह हमारा सेटप लगाव है यहां पर ठीक है और यह इन्वर्टर ओन है हमारा अभी अगर लोड की बात करूं तो मैं तोटल का साड़े 3.5 आंपयर का जो है लोड चल रहा है 3.22 ठीक है तो चलिए एक बार हम इनकी टौका मोटर चलाते हैं जिसे हम देशी बासे में गंडासा या चारा काटने वाले मशीन बोलते हैं ठीक है इनकी ये मोटर है इसे चलाएंगे हम ठीक है इसको चलाने के बाद आपको हम दिखाएंगे कि इनकी समर्शिवल है वो भी चला के दिखाएंगे तो संदी भाई जाइए महाँ पर एक बार मोटर को ओन करिएगा रावल जाओ अरुम जाओ मोटर ओन करें एक बार जाके ठीक है तो मैं आपको मोटर का लोड दिखाता हूं मोटर ओन रखना लोड दिखाता हूं ठीक है ये इनकी मोटर ओन हो चुकी है चलिए मैं एक बार मोटर के पास लेकर चलता हूं आपको इनकी मोटर दिखाता हूं तो अभी करंट में चल रही है ठीक है ये वाली मोटर है ओन आप इनका हम समर्शिबल चला के दिखाएंगे संदीब भाई जाइए और समर्शिबल कोन करिए वहाँ पर तो मैं आपको समर्शिबल के अंपेर दिखा देता हूं तब तक वह जा रहा है ठीक है यहाँ पर आभी देखेंगे 3.19 चल रहे हैं और समर्शिबल पर देखते हैं तो दूसरा इनमर्टर जो लगाव है उसकी भी वीडियो डालेंगे आपको दिखाएंगे सारा सेटप और जब भी हमारा कोई इनमर्टर भाई को खरीदता है तो ACMCV और DCMCV का यूज करें कई हमारे भाई हैं जो इंस्टॉल कर लेते हैं पर वह DCMCV नहीं लगाते जिस वज़े से जो है problem आ जाती है inverter में तो थोड़ा ध्यान रखें और मैं action दिखा देता हूँ एक बर आपको मैं ठीक है यहां से यह वायर आई हुई है अभी इसको round कर रखा है तो इसे हम खोलेंगे ठीक है क्योंकि यह पाइप में डाली थी ना तो खिचने का डर था कि वाप पैनल यह है ठीक है और मैं एक पैनल का आपको अगर इसे स्टीकर है तो दिखा देता हूँ तो यह स्टीकर थोड़ा उल्टा है आप देख लिजीए अ 240W का एक पैनल है ठीक है यह डिटेल है पैनल की और इनकी मोटर दिखा दे यह जो मोटर चलती है इस तलाब में मोटर है यह वायर जा रही है यह मोटर जो है इस तलाब से पानी खीचती है और खेत सिजाई के काम करती है ठीक है यह कश्टमर के घर की लोकेशन कुछ इस परका तो सबसे पहले नाम बताईए और यह बताई कि आप कहां से जी हुआ जी मेरे बताई हैं बताई जी तो आपका लोड कितना चला सारा चला चला कैसे चला फोटाई जी है और जो में समर्शिवल चलाया है एक मशीन वाल कुतर वाला जो टुका तो चला है जो मोटर आम लोड जो है घर का जो जितना भी लोड है सारे फ्रीज पंक्य आपके टोटल लोड चला है मतलब आप संथुष्ट हो ना इस चीज से बिलकुल बिलकुल जी ठीक है ठीक है